रुकते हिचकिचाते माँ से बोली बेटी एक, कहनी है बात पर ये जुबां फिसलती है। रोज स्कूल जाते हुए छेड़े हैं गली के छोरे, मुझे उस नीचता की हर चोट खलती है। कभी रोके कभी छुए, गंदे गीत गाए मुए, क्या ऐसे ही डर मर जिंदगी ये चलती है। बोलो मम्मा क्या कहूँ मैं, कैसे मान से रहूँ मैं, सर उठा के चलना क्या लड़की की गलती है। बेटी के सवाल पर माँ ने दिया जवाब, जो कि सदियों से माएँ देती आई हैं। क्या कहा माँ ने? मुस्काई माँ सयानी, बोली सुन मेरी रानी, चौखट के बाहर का यही सत्कार है। घर में तेरी सुरक्षा, बाहर है तेरे भक्षा, अपने समाज का तो यही व्यवहार है। अकेले बाहर न जाना, नजरें न तू उठाना, फेर ले निगाह चाहे जैसा चित्कार है। जिसके भी रंग ढंग बेढंग बने तो जानो, सड़कों के भेड़ियों का वही आहार है। तो माँ ने बताया बाहर असुरक्षा है और घर में है पूरी सुरक्षा। इस सुरक्षा पर बेटी क्या कहती है? बेटी बात सुन बोली, नहीं माँ गलत है तो घर की मीनारों को भी हिफाजत चाहिए। कमी नहीं भेड़ियों की घर के सीमाओं में भी, बस बंद खिड़की में बगावत चाहिए। अपने ही अंकल से कितनी परेशान हूँ मैं, खुद को बचा सकूँ वो हिमाकत चाहिए। और कह दूँ दुनिया भर को ये बात अभी, दे माँ मुझे आज तेरी इजाजत चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Archana. माँ ने क्या कहा बेटी के सवाल पर, इसका खुलासा हम करेंगे अगली Kavita में। पर मैं जानना चाहूँगी आपसे, एक माँ से, बाप से या किसी से भी कि आप अगर होते तो क्या जवाब देते। आप हमें ईमेल कर सकते हैं, फेसबुक पर या यूट्यूब चैनल पर रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। और मैं कहना चाहूँगी, मैं निंदा हूँ उन गलियों की जहाँ लोग करें बातें खोटे, शर्मिंदा हूँ उन शहरों पर जहाँ सोच अभी तक हैं छोटे।
वहशत दहशत को पनाह देती, वो दरिंदगी की सियाह भूख। मैं चिंता हूँ उस माथे की, जब रात बेटी घर ना लौटे। मैं चिंता हूँ उस माथे की, जब बेटी रात घर ना लौटे। मैं चिंता हूँ उस माथे की, जब बेटी रात घर ना लौटे।